यो ब्रह्माणं विदा विदधाति पूर्वं यो वै वेदांश्च प्रणोति तस्मै तं ह देवमात्मबुद्धिप्रकाशं मुमुक्षुर्वै शरणमहं प्रपद्ये। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। शङ्करं शङ्कराचार्यं केशवं बादरायणं सूत्रभाष्यकृतौ वंदे भगवन्तौ पुनः पुनः। ईश्वरो गुरुरात्मेति मूर्तिभेदविभागिने व्योमवद्व्याप्तदेहाय दक्षिणामूर्तये नमः। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। अनिर्वाच्य विद्या द्वितयस्य जीवस्य प्रभवतो विवर्ताय सैते वियदनिलतेजो बभनयः।
द्वित
यतश्च भूद्विश्वं चरमचरमुच्चवचमिदं नमामस्तद्ब्रह्मा
चार पर
परिमितसुखज्ञानमृतम्। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। महादेव। कहाँ से चलेगा? कहाँ से चलेगा नारायण? राजू?
दो सौ तीस
हाँ जी वही देख रहा हूँ मैं मैं क्या मेरे पास पुस्तक नहीं है मैं मोबाइल पे है मेरा मैं बाहर आया हूँ।
अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं। बोलो ज्योतिर्मानंद।
दो सौ तीस नंबर पृष्ठ है
दो सौ तीस नंबर पृष्ठ, दो सौ तीस नंबर पृष्ठ। हम्म। अच्छा, संभवश्च उभयत्र तुल्यः, है ना।
हाँ।
पूर्व पक्षी कहता है कि देखो, जैसे गंगा गंगायाम घोष कहा, तो यहाँ पर तो गंगायाम घोष कहने से गंगा शब्द का अर्थ तीर है, है ना। गंगा शब्द का अर्थ तीर होता है। तीर में आभिरपल्ली होते हैं, किनारे।
है ना? जन, परंतु जहाँ पर जादांशी गंगायाम, मत्स्याः गंगायाम कहेंगे, वहाँ पर गंगा शब्द का अर्थ प्रवाह होता है। हैं, गंगायाम घोष में गंगा शब्द का अर्थ तीर होने पर भी सर्वत्र गंगा शब्द का अर्थ तीर ऐसा नहीं होता है। यदि भी गंगा शब्द का अर्थ दो है, संभवश्च उभयत्र तुल्य, दोनों अर्थ संभव है, परंतु गंगायाम जाजांसी, गंगायाम मत्स्याः, मीनाः, है ना, तो वहाँ पर गंगा शब्द का अर्थ तो प्रवाह होता है। इसी प्रकार किसी एक जगह पर आकाश शब्द का अर्थ परमात्मा हो भी गया हो, परंतु यहाँ पर आकाश इति उवाच, यहाँ पर आकाश शब्द का अर्थ तो भूताकाश होना चाहिए, ये पूर्व पक्षी कहता है। धन्मया ये बोलता है, पूर्व पक्षी का है, क्योंकि आकाश अधिकरण चल रहा है। सूत्र है बाईस नंबर, आकाशस्तलिंगात। ठीक है, टीका देख लो। न च ब्रह्मण्यपि आकाश शब्दो मुख्य अनेकार्थत्व अन्यायत्वात्, पूर्व पक्षी है। कहते हैं आकाश शब्द मुख्य अर्थ नहीं है ब्रह्म में, आकाश शब्द का अर्थ यदि मुख्य अर्थ मानेंगे तो अनेकार्थस्य अनेकार्थत्वस्य अन्यायत्वात्, एक शब्द के अनेक अर्थ नहीं है, एक मुख्य अर्थ होता है, बाकी अर्थ तो गौण होता है, ये बोलते हैं। धन्य है ना, कौन कह रहा है ये? पूर्व पक्षी कह रहा है, ठीक है ना। हम्म, तो देख लो। <coughs> महादेव। भक्त्या च ब्रह्मणि प्रयोग दर्शन अपपत्ति। हम्म, भक्त्या मतलब क्या? गौण। हाँ, गौण, हाँ, गौण, गौणी दृष्टि से ब्रह्म में, है ना, जो है प्रयोग देखा जाता है कहीं कहीं। लोके च अस्य नभसे निरूढ़त्वात्, लेकिन व्यवहार में आकाश शब्द का रूढ़ प्रयोग तो आकाश में होता है। सब लोग जानते हैं कि आकाश शब्द भूताकाश को कहते हैं, ये बोलते हैं। और तत्पूर्वकत्वाच्च वैदिकार्थ प्रतीतेर विपरीत्य अनुपपत्ति है। और क्या है, लोक में जो शब्दों को लेकर अर्थ होता है, ऐसा अर्थ वेद में भी हो जाता है, ऐसा मंडन मिश्र ने भी कहा है। मंडन मिश्र है सुरेश्वराचार्य, मंडन मिश्र ब्रह्म सिद्धि नामक ग्रंथ लिखे हैं, ब्रह्म सिद्धि है ना, बहुत सुंदर ग्रंथ लिखे, नैष्कर्म्य सिद्धि, ब्रह्म सिद्धि, वार्तिक है सुरेश्वराचार्य का बृहदारण्य के ऊपर, बहुत सुंदर सुंदर ग्रंथ है। दक्षिणामूर्ति स्तोत्र के ऊपर है उनका वार्तिक, दक्षिणामूर्ति सूत्र है ना, तो वहाँ पर ईश्वर और गुरु आत्मेति, ये श्लोक उन्हीं का है। हाँ, बहुत लोगों को पता नहीं, ईश्वर गुरु आत्मेति मूर्ति भेद विभाग ने, ये उसी का है, सुरेशाचार्य ने लिखा है। <clears throat> बहुत सुंदर। तो ब्रह्म सिद्धि ग्रंथ में कहा गया, लोकावगत सामर्थ्य शब्दों वेदे भी बोधक। लोक में शब्दों को लेकर जो अर्थ होता है, वेद में भी ऐसे ही शब्द का अर्थ बोध होता है। इसलिए पूर्व पक्षी कहता है तत्पूर्वकत्वात्, तो आकाश शब्द तो क्या है,
एक एक शंका ऐसी आती है कि आप जब भी कोई नया ग्रंथ बताते हो तो मन में बहुत इच्छा होती है कि वो ग्रंथ भी पढ़ लें।
अब
तो मेरा सवाल ये है कि महाराज जी जब इतने भाषा वगैरह सब हैं तो इतना सब उन्होंने फिर क्यों लिखा और हमें क्यों पढ़ना चाहिए, ऐसा मुझे जिज्ञासा हो रही है।
स्पष्टीकरण, स्पष्टीकरण करने के लिए, स्पष्टीकरण के लिए।
ठीक है, और बुद्धि सूक्ष्म होगी क्या उससे?
हाँ, बुद्धि सूक्ष्म भी है और स्पष्ट होगा भाष्य का भावार्थ।
ठीक है,
हाँ, अब आप खुद देख रहे हो, देखो भामती के साथ, हाँ, भामती का लेने से भाष्य कितना स्पष्ट होता है पता आपको।
वो है वो है।
हाँ, बाकी उपनिषद का भी देख लो, उपनिषद का भी है, केवल भाष्य भाष्य लो तो स्पष्ट नहीं होता है, लेकिन आनंदगिरी के साथ लो तो स्पष्ट होता है। <laughs> ऐसा होता है। उपनिषद तो आनंदगिरी के साथ ही पढ़ना चाहिए। उपनिषद जो भाष्य है ना, उपनिषद भाष्य तो आनंदगिरी टीका के साथ, ये परंपरा है। <clears throat> तो इसी पे
आपने अभी अभी आपने सुरेश्वराचार्य जी के तीन पुस्तकों के नाम लिए।
हम्म
क्या ये तीन पुस्तकें आपके यहाँ आश्रम में उपस्थित हैं, उपलब्ध हैं?
क्या चीज?
ये तीन पुस्तकें सुरेश्वराचार्य जी की आपने अभी बताई।
हाँ हाँ, मिलता है, मिलता है, मिलता है, उपलब्ध है।
अच्छा अच्छा।
महाराज जी कहाँ से मिल जाएगी?
ब्रह्म सिद्धि ग्रंथ, ब्रह्म सिद्धि चौखमा में मिलेगी, वार्तिक, वार्तिक भी मिल जाएगा, भारती भी मिलता है।
चौखम्बा से।
भारती दक्षिणामूर्ति प्रकाशन में भारती भी मिलता है, बृहदारण्य के ऊपर भारती मिलता है। चलो, आजकल कहाँ लोगों के पास समय नहीं है पढ़ने का, पढ़ाने वालों का भी समय नहीं है, पढ़ने वालों का भी समय नहीं है। <laughs> जो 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 पढ़ लेते हैं बस वो फिर पढ़ाना नहीं चाहते हैं। फिर जो पढ़ भी लिया वो पढ़ाना नहीं चाहते हैं, तो वो सोचते हैं कि पढ़ाने से क्या मिलेगा। <laughs> बस कथा प्रवचन में लग जाते हैं। <clears throat> चलो।
वार्षिक स्वामी जी ऑनलाइन नहीं मिलता है उनको बोल दीजिए।
हाँ जी।
वार्षिक ऑनलाइन नहीं मिलता है।
क्या जी?
बहुत फ़ेमस बुक है वो। कह रहे वार्षिक बहुत फ़ेमस बुक है ऑनलाइन भी मिलता है वो।
हाँ ऑनलाइन भी मिलता है।
हाँ ऐसा ज़रूरत है उछलने की ज़रूरत नहीं।
हाँ ऑनलाइन भी मिल जाता है, मिल जाता है, सही। भारती बहुत बहुत सूक्ष्म रूप से लिखा है भारती, बहुत ही सुंदर बृहदारण्य के ऊपर, इतना सुंदर, बहुत सुंदर लिखा है उसने भारती। <clears throat> चलो।
स्वामी जी आप पढ़ाने का हमको अभ्यास कराने का।
अरे भाई <laughs> लेकिन
नैष्कर्म्य सिद्धि तो पढ़ने का ही है।
हाँ जी।
नैष्कर्म्य सिद्धि तो पढ़ने का ही।
हाँ नैष्कर्म सिद्धि तो हाँ नैष्कर्म सिद्धि पढ़ सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा है। नैष्कर्म सिद्धि भी बहुत सुंदर लिखा है। सुरेश्वराचार्य जी के, सुरेश्वराचार्य जी के प्राय ग्रंथ जो है ना, बहुत सुंदर है, बहुत ही सुंदर, एकदम स्पष्ट लिखे हैं।
महाराज जी आप
चलो आगे ले,
और महाराज जी आप ही पढ़ा सकते हो और कोई नहीं।
हाँ हाँ चले पाठ चले। <clears throat> देखो कहते हैं कि तत्पूर्वकत्वाच वैदिकार्थ प्रतितेर वैपरीत्य अनुपपत्ते है। लोक में जो शब्द हाँ, प्रसिद्ध है उसको अनुसार ही वेद में बोध होता है, है ना। ये ब्रह्म सिद्धिकार मंडन मिश्र ने कहा है ना। इसलिए क्या हुआ, आकाश पद ब्रह्म में रूढ़ हो और भूताकाश में गौण, ऐसे नहीं होता है, क्योंकि व्यवहार में आकाश शब्द भूताकाश में रूढ़ है, ब्रह्म में नहीं है। आप उसका उल्टा करोगे <laughs> क्या उल्टा करोगे? आकाश शब्द ब्रह्म में रूढ़ है और भूताकाश में गौण है, ऐसा अर्थ नहीं होगा, ये तो उल्टा अर्थ हो गया। पूर्व पक्ष कह रहा है तत्पूर्वकत्वाच वैदिकार्थ प्रतितेर, इसलिए वैपरीत्य अनुपत्ति है। विपरीत अर्थ करोगे तो उल्टा हो जाएगा, विपरीत नहीं होता है, धन में है ना। पूर्व पक्षी कहता है तद आनुगुण्यन च सर्वाणि हवा इत्यादीनि भाष्यकृता स्वयमेव नीतानि, और उसके अनुगुण से मतलब अनुकूल से आपके शंकराचार्य भाष्यकार भी ऐसा ही अर्थ किया है कि सर्वाणि हवा इमानी भूतानि कहने से सारे भूतों की उत्पत्ति तो आकाश से है, ऐसा भाष्यकार ने भी कहा है। कौन कह रहा है ये?
पूर्व
पूर्व पक्षी समाप्त करने जा रहा है देखो। इसलिए तस्मात् भूताकाशम एव अत्र उपास्यत्वेन उपदिश्यते, यही है उनका है। इसलिए यहाँ पर उपास्य तो भूताकाश ही है, है ना, सबका कारण तो आकाश होता है, इसलिए आकाश के विषय में ही यहाँ पर प्रश्न था।
ठीक है, और उत्तर भी ऐसा ही दिया है, न परमात्मा इति प्राप्तम। इसलिए यहाँ पर आकाश शब्द का अर्थ तो भूताकाशीय परमात्मा नहीं है। इति प्राप्तम मतलब इति पूर्व पक्ष प्राप्तम, ऐसा पूर्व पक्ष प्राप्त हुआ। ऐसा पूर्व पक्ष प्राप्त होने पर सिद्धांति कहते हैं एवं प्राप्ते अभिधीयते, एवं पूर्व पक्ष प्राप्ते, पूर्व पक्ष शब्द का अध्ययन कर लो, एवं पूर्व पक्ष प्राप्ते, ऐसा पूर्व पक्ष प्राप्त होने पर अभिधीयते मतलब कहा जाता है, ये बोलते हैं। कहते हैं आकाश शब्देन, अब देखो आकाश शब्देन ब्रह्मणो ग्रहणम, अब सिद्धांति बोलते हैं देखो आकाश शब्द से तो ब्रह्म का ही ग्रहण है, यही युक्ति युक्त है, क्योंकि भाष्य में था ना आकाश तल्लिंगाद आकाश शब्देन ब्रह्मणो ग्रहणम युक्तम। कुतः, क्यों? कहते तल्लिंगात, क्योंकि आकाश शब्द का अर्थ परमात्मा ही है, ऐसा लिंग है मतलब ज्ञापक शब्द है। ये तो सूत्र का अर्थ हो गया। अब विचार करते हैं देखो तथा ही शब्द से, तथा ही शब्द से वो कहते हैं, तथा ही शब्द देखो <clears throat> सामानाधिकरण्येन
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 प्रश्न तत्प्रतिवाक्ययोः
प्रश्न तत्प्रतिवाक्ययोः
पूर्वापर्य परामर्शात्
पूर्वापर्यपरामर्शात्
प्रधानत्वेपि गौणता।
प्रधानत्वेऽपि गौणता।
पूरा पढ़ो।
समानाधिकरण्येन प्रश्न प्रश्न तत्प्रतिप प्रतिपादकयोः
कहाँ प्रतिपादकयोः? प्रतिवाक्ययोः।
प्रतिवाक्ययोः पूर्वापर्यपरामर्शात् प्रधानत्वेऽपि गौणता।
हम्म हाँ, तो देखो कहते हैं प्रश्न तत्प्रतिवाक्ययोः सामानाधिकरण्येन। सामानाधिकरण्य मतलब क्या है? एक अर्थ का बोध कराना, एक अर्थ में पर्यवसित होना। किसका? प्रश्न का भी और प्रतिवाक्य मतलब उत्तर का। मतलब प्रश्न जैसा होगा ना, उत्तर ऐसे होता है। जिस विषय में प्रश्न है उसी विषय में क्या है, उत्तर होता है। ऐसा नहीं कि पूछा प्रश्न दूसरा, उत्तर दिया दूसरा, ऐसे नहीं होता है। ये प्रामाण्य प्रामाणिक परंपरा नहीं होती है। ठीक है। प्रश्न तत्प्रतिवाक्यो हो सामानाधिकरण्य न। सामानाधिकरण्य मतलब क्या? एकार्थ प्रतिपादकत्वम। ठीक है ना।
एक अर्थ प्रतिपादकत्वम, एक अर्थ में प्रतिपादन करना, पर्यवसित होना, प्रश्न और उत्तर का यही नियम है।
प्रतिपादक।
इसलिए क्या हुआ? पूर्वापर्य परामर्शात सिद्धांत बोलते हैं, पूर्व का परामर्श करना चाहिए, उत्तर का ही परामर्श करना चाहिए। इसलिए क्या हुआ कि प्रधानत्वेपि गौणता, आकाश शब्द का मुख्य अर्थ तो यद्यपि भूताकाश है, यद्यपि भूताकाश है व्यवहार में, फिर भी यहाँ पर आकाश इति हुवाच जो उत्तर दिया, हाँ प्रश्न भी ऐसे ही था कि सभी लोगों का, सभी प्रपंच का हाँ, आधार कौन है, यही प्रश्न था।
भूताकाश।
उत्तर भी ऐसे ही देना चाहिए ना। हाँ तो सभी प्रपंच का आधार आकाश तो होगा नहीं, क्योंकि आकाश स्वयं प्रपंच के अंतर्गत <laughs> जो स्वयं प्रपंच के अंतर्गत वो आधार कैसे बनेगा? इसलिए परमात्मा ही जगत का आधार है, उसी को आकाश शब्द से बोल दिया और वो सबको प्रकाशित करता है। आसमानतात काशते आकाश है कि नहीं? इसलिए कह दिया गौणता, इसलिए गौण अर्थ यहाँ पर लेना चाहिए। तो आकाश शब्द का गौण अर्थ कौन होगा? परमात्मा है। यद्यपि व्यवहार में प्रधान अर्थ तो भूताकाश होता है। इसी को आगे लिखते हैं, देखो इसी श्लोक का ही थोड़ा सा विचार है। यद्यपि आकाश पदम प्रधानार्थम है, देखो यद्यपि आकाश पद का अर्थ, शब्द का अर्थ प्रधान है, कौन? भूताकाश। तथापि यत् पृष्ठम तदेव प्रतिवक्तव्यम। यत् पृष्ठम जिसके विषय में शिष्य के द्वारा पूछा गया, और तदेव उसी विषय का ही उत्तर देना चाहिए, ऐसा उत्तर देना चाहिए। उसने पूछा ना, क्या पूछा जैवली ने कि अस्य लोकस्य का गति, किस उपनिषद में? क्या?
छांदोग्य।
हाँ, छांदोग्य में। इतना तो मालूम होना चाहिए किस उपनिषद का चल रहा है। <laughs> तो आका इस इस प्रपंच की क्या गति है, क्या आश्रय है, ऐसा पूछा। तो उत्तर भी उत्तर दिया उसने, राजा ने, आकाश इति होवाच, वो आकाश है, ऐसा उत्तर दिया। समझ में आया ना? फिर आगे कह दिया कि सर्वाणि हवाई मानि भूतानि आकाशदेव समुत्पद्यन्ते, ऐसे इतना उत्तर दिया ना छांदोग्य में। तो इसलिए क्या हुआ, प्रश्न और उत्तर एक ही है, है ना। प्रश्न पूछा कि सभी प्रपंच का आधार कौन है, उत्तर दिया सभी प्रपंच का आधार कौन, भूताकाश होगा? नहीं होगा, परमात्मा होगा। <clears throat> हाँ, इसी को आगे लिखते हैं, देखो न खलु अनुन्मत्त आम्रान पृष्ठ कोविदारान आचष्टे।
कोई उन
महाराज जी बुद्धि बुद्धि भ्रमित कर रही है जैसे अध्यस्त और अध्या आधार का जो है जो अध्यस्त है आधार ही उसका मूल है। तो यतो ईमान जायन्ते यतो ईमान सर्वाणि भूतानि जायन्ते तो आकाश भी तो ब्रह्म से ही पैदा हुआ है।
हाँ तो है तो हुआ तो है।
तो ब्रह्म की वहाँ वहाँ की ब्रह्म की स्थिति तभी तो टिका हुआ है वो।
हाँ तो क्या प्रश्न क्या है?
प्रश्न यही कंफ्यूज कर रहा हूँ बात तो एक ही चल रही है चाहे भूताकाश भूताकाश से तो अनित्य है प्रपंच है चलेगा ब्रह्म कहना पड़ेगा। यही सिद्धि करना चाह रहे हैं ना?
नहीं नहीं, सभी प्रपंच का आधार कौन है? तो उत्तर दिया कि आकाश। उत्तर दिया आकाश, उत्तर दिया। फिर आकाश से क्या लाना चाहिए? यही वही प्रश्न चल रहा है ना। क्योंकि कुछ लोग मानते हैं ना, आकाश को नित्य नहीं मानते, अनित्य, ये अनित्य नहीं मानते, नित्य मानते हैं। क्योंकि तार्किक लोग जो है ना, आकाश का लय नहीं मानते वो लोग, आकाश को नित्य मानते हैं वो लोग। धर्म है कि नहीं है? है ना? तो कहते नहीं, आकाश के भी उत्पत्ति होती है। तस्माद वा एतस्माद आत्मन आकाश संभूत, आकाश के भी उत्पत्ति होती है। इसलिए आकाश भी प्रपंच के अंतर्गत हुआ। इसलिए प्रश्न क्या पूछा कि सभी प्रपंचों का आधार कौन है? तो प्रपंच कहने से तो आकाश भी आ गया, तो आकाश का आधार आकाश कहाँ से होगा? तो आकाश का आधार दूसरा होगा।
जी नहीं। जी।
इसलिए यहाँ पर आकाश शब्द से भले ही कहा हो, लेकिन आकाश शब्द से भूताकाश को नहीं लेना चाहिए, परमात्मा को लेना चाहिए। ये हाँ, ये सिद्धांति का कहना है। चलो <clears throat> तो देखो, यही बहुत नियम है, जिसके विषय में प्रश्न पूछा गया उसके विषय में ही उत्तर देना चाहिए, दूसरे विषय में नहीं देना चाहिए, और उतना ही उत्तर देना चाहिए, अधिक नहीं। <laughs> ये देखो लिखे यहाँ पर, कोई उन्मत्त पुरुष है, पागल, पागल से पूछ लिया कि आम, आम कहाँ है, उत्तर दिया कि कोविदारान। हाँ, कोविदार कोई फल होता है, कौन सा फल बोलते हैं भाई संस्कृत ये हिंदी में पता नहीं है ना,
कचनार लिखा है कचनार।
कचनार कोई फल है। हाँ, तो पूछा आम के विषय में प्रश्न और उत्तर दे रहा है कि कचनार के विषय में, अंगूर के विषय में, <laughs> जामुन के विषय में। ये तो पागल बात भी बोलेगा ना। लेकिन जो उन्मत्त नहीं है वो कैसा है? अनुन्मत्त। ये महाभाष्यकार ने कहा भाई। किसने कहा? महाभाष्यकार। जानते हो महाभाष्यकार? महर्षि पतंजलि। महर्षि पतंजलि ने ऐसा कहा है ना, अन्यत भवान पृष्ठो अन्यत आचष्टे, आमनान पृष्ठो <laughs> कोविदारन आचष्टे, ये महर्षि महर्षि हाँ ये जो है पतंजलि का ये वाक्य है, उसको लेकर भामतीकार बोल रहे हैं, ठीक है। हाँ लेकिन जो अनुमत्त होता है, मतलब उन्मत्त नहीं होता है, उसको बोलते हैं अनुन्मत्त, मतलब क्या, प्रामाणिक व्यक्ति, मैं स्थिर बुद्धि वाला। स्थिर बुद्धि वाला आम्र के विषय में पूछा है प्रश्न और कोविदार फल के विषय में उत्तर देगा क्या है? ऐसा नहीं, न च न खलु आचष्टे, ऐसा उत्तर नहीं देता है वो, ठीक है ना। इसी प्रकार से तद इह अस्य लोकस्य का गति, लोक मतलब क्या है यहाँ पर, सारा प्रपंच है, लोक मतलब दृश्य प्रपंच है, सभी प्रपंचों की क्या गति है, क्या आधार, क्या आश्रय है, ऐसा प्रश्न पूछा। देखो लिखा यहाँ पर, इति प्रश्न दृश्यमान नामरूप प्रपंचम प्रपंच मात्र गति विषय। ये देखो लिखा ना, दृश्यमान जो प्रपंच है, दृश्यमान प्रपंच कौन है, नाम और रूप, ये होगा प्रपंच। समस्त प्रपंच की गति, गति मतलब आश्रय, आश्रय के विषय में प्रश्न पूछा इति। तद अनुरोधात, प्रश्न के अनुसार, अनुरोध मतलब अनुसार, प्रश्न के अनुसार ही उत्तर दिया उसने, राजा ने। क्या उत्तर दिया? य एव सर्वस्य लोकस्य गति, है ना, यही जो आकाश है ना, यही सबका आधार है। तो स एव आकाश शब्देन प्रतिवक्तव्य, उसी आधार को, गति को, सही प्रपंचों को, उसको आकाश शब्द से उत्तर देना चाहिए। इसलिए आकाश शब्द का क्या होगा? भूताकाश होगा? नहीं होगा। भूताकाश क्यों नहीं होगा? देखो लिखे यहाँ पर, न च भूताकाश सर्वस्य लोकस्य गति, जो भूताकाश है वो तो स्वयं कार्य है, वो स्वयं प्रपंच के अंतर्गत, वो समस्त प्रपंच का आधार कैसे बनेगा? भूताकाशस्य सर्वस्य लोकस्य गति न च, सबका आधार नहीं बनेगा। क्यों नहीं बनता है? तस्यापि लोक मध्य पातित्वात्, ये देखो तस्यापि मतलब क्या, आकाशस्यापि, भूताकाशस्यापि, भूताकाश भी प्रपंच के मध्यपाती है, मतलब प्रपंच के अंतर्गत है, वो प्रपंच से बाहर नहीं है आकाश, आकाश भी प्रपंच ही है, है ना। रूपा मतलब नहीं, ये नहीं समझना है आकाश में कौन सा रूप है, नाम रूप हो गया प्रपंच, आकाश का नाम तो है लेकिन रूप नहीं है। रूप का मतलब ये नहीं लेना है लाल पीला काला, रूप मतलब क्या, गुण, रूप मतलब गुण आकार, ये सब ले लो। आकाश में कोई गुण है कि नहीं?
कौन सा गुण है?
आकाश में कोई गुण नहीं है है ना?
कोई गुण नहीं आकाश में।
शब्द गुण है।
हाँ शब्द है। आकाश में गुण तो है।
शब्द है ना शब्द।
शब्द है। शब्द है, व्यापकता है, ये सब गुण है आकाश का। है कि नहीं? हम्म। तो जो गुण है, धर्म है, उसी को यहाँ पर रूप कहा जाता है। नाम और रूप। तो प्रपंच के अंतर्गत भूताकाश भी है। चलो, इति तत् अनुराध हाँ अच्छा आगे। तस्यापि लोक मध्य पातित्वा तस्य मतलब भूताकाश। भूताकाश भी लोक के मध्यपाती है लोक मतलब प्रपंच। प्रपंच के अंतर्गत है, आकाश भी है। तदेव तस्य गतिर इति अनुपपत्ति है। हाँ तदेव कहने से हाँ वही जो प्रपंच के अंतर्गत जो भूताकाश है, भूताकाश ही भूत, प्रपंच का आधार हो मतलब प्रपंच ही प्रपंच का आधार हो, ऐसे नहीं होता है। प्रपंच का आधार तो दूसरा कोई होना चाहिए, <clears throat> है ना? हाँ तो प्रपंच का आधार हो गया परमात्मा, आप परमात्मा के आधार मान लो, तब तो अनवस्था हो जाएगा। <laughs> है कि नहीं? अनवस्था दोष हो जाएगा। सारा जगत को प्रकाशित करने वाला आत्मा है और आत्मा को कोई प्रकाशित करने वाला वहाँ पर जैसे अनवस्था दोष होता है चैतन्य को लेकर के, उसी प्रकार आधार को लेकर के भी अनवस्था दोष हो जाएगा। इसलिए मूल आधार कोई होना चाहिए, जिसका आधार कोई ना हो, इसी प्रकार कह रहे हैं। अब प्रपंच का आधार कोई दूसरा हो, स्वयं आधार नहीं बनेगा। अनुपपत्ति। अच्छा, न च उत्तरे भूताकाश श्रवणात् भूताकाश कार्यम एव पृष्ठम इति युक्तम। ये बोलते हैं यहाँ पर। देखो पूर्व पक्षी कह रहा है, अरे भाई कभी कभी उत्तर को लेकर कभी कभी प्रश्न को भी किया जाता है, और कभी कभी प्रश्न के अनुसार भी उत्तर को समझना पड़ता है, ये बोलते हैं, है ना? क्योंकि प्रश्न और उत्तर, प्रश्न और उत्तर दो प्रकार से हो जाता है। एक तो पूर्व पक्षी कहना है प्रश्न को लेकर के उत्तर को समझा जाता है। क्या? प्रश्न को ले, प्रश्न को देख करके उत्तर को समझा जाता है, और कभी कभी उत्तर को देख करके प्रश्न को समझा जाता है, ऐसा भी होता है।
प्रश्न उत्तर को समझ।
हाँ? <laughs> तो पूर्व पक्षी क्या बोलता है? उल्टा बोल रहा है, देखो, न च उत्तरे भूताकाश श्रवणात्, उत्तर में भाई भूताकाश को कहा गया, इसलिए प्रश्न भी क्या है, भूताकाश के विषय में है, ऐसा मान लो। ये तो लिखा है यहाँ पर, भूताकाश उत्तरे भूताकाश श्रवणात् भूताकाश कार्यमेव पृष्ठम इति, है ना। वायु आदि हो गए कार्य है कि नहीं? वायु आदि कार्य है कि नहीं? वायु है, तेज है, जल है, पृथ्वी, उसका कारण कौन है?
भूताकाश हो गया।
हाँ।
ऐसा भी तो हो सकता है। बोलते हैं ऐसा नहीं, इति न च युक्तम, सिद्धांत बोलता है, ऐसा नहीं होता है। प्रश्नस्य प्रथम अवगतस्य अनुपजात विरोधिनः लोक सामान्य विषयस्य उपजात विरोधिना उत्तरेण संकोच अनुपत्तेः तत् अनुरोधेन उत्तर व्याख्यानात्। ये बोलते हैं, पहले पूछा, पहले जो प्रश्नस्य प्रथम अवगतस्य, तो ये प्रश्न तो पूछा कि सारे प्रपंच का आधार कौन है, ये पूछा ये प्रश्न है कि नहीं। प्रश्नस्य प्रथम अवगतस्य और अनुपजात विरोधिनः, इसका कोई विरोधी तो उत्पन्न हुआ ही नहीं, सारे प्रपंच का आधार कौन है यही पूछ रहा है। हाँ, तो आकाश को छोड़ दोगे क्या? सारा प्रपंच कहने से भूताकाश भी आ गया, उसको कैसे छोड़ दोगे? <laughs> है कि नहीं? और लोक सामान्य विशेष, देखो ये प्रश्न हुआ ना, सारे लोक, लोक मतलब प्रपंच, सामान्य समस्त प्रपंच, समस्त प्रपंच के विषय में प्रश्न पूछा है कि नहीं? इसलिए प्रश्न में कोई संशय है क्या? प्रश्न में कोई संशय नहीं है। कहाँ पर? हाँ, सारा प्रपंच कहने से भूताकाश को लेना है कि नहीं लेना, यहाँ पर कोई संशय है क्या? सारा भूताकाश भी आ गया है कि नहीं? प्रश्न तो स्पष्ट है। लेकिन उपजात विरोधेन उत्तरण, लेकिन उत्तर के विषय में तो विरोध है भाई, किसको लेना चाहिए, किसको लेना चाहिए, ब्रह्म को लेना चाहिए और किसको लेना चाहिए, भूताकाश को। ये होता है यहाँ पर। ये उपजात विरोधिना उत्तरण संकोच अनपत्य, इसलिए संकोच नहीं कर सकते यहाँ पर। संकोच मतलब क्या? नहीं, वायु आदि को छोड़ देंगे, ये आकाश को छोड़ देंगे। अब वायु आदि जो प्रपंच है उसका आधार कौन है, ऐसा प्रश्न नहीं है यहाँ पर, है ना। इसलिए बोलते हैं तत् अनुरोधेन उत्तर व्याख्याना। तत् अनुरोध मतलब क्या हुआ फिर? प्रश्न के अनुरोध, प्रश्न के अनुसार ही उत्तर का व्याख्यान किया जाता है। इसलिए सारा प्रपंच के विषय में पूछा, ये सारा प्रपंच के विषय में पूछा है, इसलिए उत्तर भी उसी के अनुसार दिया जाएगा। इसलिए संकोच नहीं कर सकते। सर्वाणी हवा इमानी भूतानी कहने से वायु आदि को लेंगे और आकाश को छोड़ देंगे, ऐसे संकोच नहीं किया जाता है। जहाँ पर संभव नहीं है वहाँ पर संकोच होता है। सुनो, जैसे कहा Haridwar में रहोगे, Haridwar में रहते हो, हाँ, सारे महात्मा को भोजन कराओ बोल दिया, है ना, ठीक है ना। ये सर्वे महात्मना भोज्यंताम, सारे महात्मा को भोजन कराओ। सर्वे बोलते कि सारा, सर्वे कहने से क्या, पूरे Haridwar के महात्मा को नहीं खिला सकते, इतने महात्मा है।
हम्म,
तो सर्वे तो बोल दिया, तो सर्वे का अर्थ क्या होगा? समस्त है नहीं, यहाँ पर जितने उपस्थित थे, तो सर्व शब्द संकुचित हो गया कि नहीं हो गया?
हो गया।
हो गया ना? पकड़ में आया कि नहीं है?
जी।
लेकिन कहेंगे नहीं, सर्वे भवन्तु सुखिनः। क्या?
सर्वे भवन्तु सुखिनः।
हाँ। तो आपकी विवक्षा क्या है?
वहाँ तो
यहाँ पर दो चार के लिए सुखी ना बोल रहे कि सारे
सारे जीव के लिए।
सारे आत्मा जीव के लिए, प्राणी मात्र है।
प्राणी
साधक यदि हो तो।
जी।
साधक ना है, इसलिए साधक यदि हो तो संकोच नहीं होगा। सारे जीव सुखी हो जाए, हो ना हो अलग बात है, लेकिन प्रार्थना तो कर रहा है। <laughs> आगे समझ में? इसी प्रकार जहाँ पर संभव नहीं है, वहाँ पर तो संकुचित हो जाता है सर्व शब्द लेकिन जहाँ पर संभव है तो वहाँ पर संकुचित नहीं होता है।
नहीं।
यहाँ पर सर्वाणी हवा इमानी भूतानि, सभी भूतों जहाँ से उत्पन्न है तो सर्वाणी भूतानि कहने से सर्व शब्द संकुचित नहीं होगा, वो भूताकाश को भी ग्रहण करेगा, क्योंकि भूताकाश भी प्रपंच के अंतर्गत है। यदि भूताकाश प्रपंच के अंतर्गत न होता तो सर्व शब्द क्या होता है? संकुचित हो जाता है। है कि नहीं? ये यहाँ पर कह रहे हैं। ठीक है? चलो। इसलिए कहा संकोच अनुपपत्ते है तत् अनुरोधेन उत्तर व्याख्यान। प्रश्न के अनुसार ही उत्तर का व्याख्यान किया जाता है, उत्तर समझा जाता है। न च प्रश्नेन पूर्व पक्ष रूपेण अनवस्थित अर्थेन उत्तरम व्यवस्थार्थम न शक्यम नियंतुम इति युक्तम। इतना मैं रखता हूँ। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते। पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते।
ओम।
ओम शांति शांति शांति। Haridwar जाने के बाद ही समय बढ़ाएँगे, समय नहीं मिल पा रहा ना।